Hello guys, this is Deepak and you are watching now be perfect channel. So guys, आज की वीडियो काफ़ी खास होने वाली है क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको all enterable interiors part 4 लेकर आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, इसके अंदर मैं स्पेशली डोहर्टी जो गैराज है, डोहर्टी का गैराज, उसमें मैं एंटर नहीं कर पाते थे, तो इस मोड के द्वारा आप उसमें भी एंटर कर पाओगे। एंड इसके साथ साथ मैंने पहले ही 3 वीडियोज़ अपलोड कर दिए हैं, उनको देखने के बाद ही आप इस मोड को इंस्टॉल करना, क्योंकि उनमें कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं और साथ ही साथ कुछ और भी एंटरेबल इंटीरियर्स हैं। तो इसमें सिर्फ आप डोहर्टी इनक्लेव और कुछ ही जगहों में सिर्फ एंटर कर पाओगे इस मोड के थ्रू। अगर आपको हर एक एयरपोर्ट, हर एक हॉस्पिटल, जो भी हॉस्पिटल्स होते हैं, जो भी घर होते हैं, अगर उनमें भी अगर आपको एंटर करना है तो आपको मेरी पहले वाली 3 पार्ट जो मैंने पहले अपलोड करे उसे ज़रूर देखना, क्योंकि दोस्तों अगर उन तीनों पार्ट को देखने के बाद आप ना तीनों एयरपोर्ट में, हॉस्पिटल्स में, घर में और जो लाइट हाउस होता है और भी कई सारी जगह हैं, बैंक वगैरह, मतलब बहुत सारी जगह हैं, आप उधर हर जगह पे मतलब आप एंटर कर पाओगे। और बस इस मोड और जो इस वाली वीडियो को देखने के बाद आप जो डोहर्टी गैराज है स्पेशली उसके अंदर आप एंटर कर पाओगे। मैं आपको पूरा का पूरा गेम प्ले बताऊंगा और आप इस मोड को cleo APK 2.0 में भी इंस्टॉल कर सकते हैं एंड 1.0.8 वाले वर्जन में भी इंस्टॉल कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपके पास नोगट डिवाइस है या ओरियो या पाई वाला वर्जन का डिवाइस है तो आपको मैं रिकमेंड करता हूँ स्ट्रॉन्गली कि आप क्लियो वर्जन 2.0 वाला APK install कर ले। दोस्तों उसमें 0% अब फ्लिकरिंग हो गई है, अभी लास्ट अपडेटेड मैंने करा है। आप मेरी वीडियो को देख लेना, मैं डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपको लिंक दे दूँगा कि आप अपने डिवाइस के अंदर क्लियो वर्जन 2.0 वाला विदाउट रूट वाला APK कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों वो काफ़ी कमाल का APK अब हो चुका है, इसमें बिल्कुल भी स्क्रीन फ्लिकरिंग नहीं होती, उस पर सब इशूज़ बिल्कुल फिक्स हो चुके हैं। और ये जो फिलहाल जो अभी मैं आपको मोड दिखा रहा हूँ ये मैंने क्लियो वर्जन 2.0 में इंस्टॉल करे हैं। बाकी दोस्तों ये 1.0.8 वाले वर्जन में भी ये मोड इंस्टॉल हो जाते हैं, ठीक है। तो सिंपली गाइस मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे देता हूँ ऑल एंटरेबल इंटीरियर्स वाली। दोस्तों प्लेलिस्ट की लिंक है मेरी, आप सिंपली मैं डिस्क्रिप्शन को ओपन करें एंड उस प्लेलिस्ट पे क्लिक कर दें, आपको सभी के सभी एंटरेबल इंटीरियर मोड्स दिख जाएंगे वीडियो, ठीक है। एंड दूसरी लिंक मैं आपको दे दूंगा कि आप अपने डिवाइस में क्लियो वर्जन 2.0 APK कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं विदाउट रूट वाला, जिसमें दोस्तों एक भी परसेंट आपको स्क्रीन फ्लिकरिंग देखने को नहीं मिलेगी और किसी भी प्रकार का बग देखने को नहीं मिलेगा। तो गाइस एक बार मैं आपको स्ट्रॉन्गली फिर से बोल रहा हूँ कि आप प्लीज़ मेरी प्लेलिस्ट चेक जरूर करना, उसमें जितने भी ऑल एंटरेबल इंटीरियर्स वाली वीडियो सारी देखना, उसके बाद ही इस वीडियो को देखना और इसका मोड को इंस्टॉल करना, क्योंकि अदरवाइज़ अगर सिर्फ आप इसी मोड को इंस्टॉल करोगे तो आपका मज़ा बिल्कुल अधूरा ही रहेगा, आप एयरपोर्ट में एंटर नहीं कर पाओगे, ठीक है। एक दो एयरपोर्ट में ज़्यादा से ज़्यादा एंटर कर पाओगे, बाकी हॉस्पिटल, लाइट हाउस और भी कई काफ़ी सारे इंटीरियर्स हैं वहाँ पे एंटर नहीं कर पाओगे। तो प्लीज़ आप मेरी प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक करना, मैंने लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी है।
So guys सबसे पहले आपको Zarchiver और gta IMG tool को इंस्टॉल कर लेना है, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर है। और इसके बाद आपको Zarchiver को ओपन करके एंड्रॉयड में आना है, OBB में आना है और इसके बाद आपको com.rockstar वाले फोल्डर पे क्लिक करना है। एंड इसके बाद इस फाइल पे इसको फिर व्यू कर देना है, फिर TextDB and फिर GTA 3 and ये GTA IND वाले फोल्डर को सिलेक्ट करके इन्हें लॉन्ग प्रेस करके कॉपी कर लेना है। एंड कॉपी करने के बाद सिंपली आपको करना क्या है, अपना बैक बैक करके ऐसे फिर एंड्रॉयड डाटा में आ जाइए, ठीक है। डाटा में आने के बाद यहाँ पे आपको com.rockstar वाले फोल्डर में आना है। एंड यहाँ पे दोस्तों आप थोड़ा सा ध्यान देना क्योंकि ये थोड़ा सा यहाँ पे आपको 2-3 फोल्डर बनाने पड़ेंगे। तो सिंपली आपको फाइल पे क्लिक करना है ऐसे एंड 3 डॉट्स पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद क्रिएट, क्रिएट पे करने के बाद न्यू फोल्डर, यहाँ पे आपको डाटा लिखना है, स्पेलिंग में बिल्कुल मिस्टेक मत करना, स्मॉल लेटर में लिखना है, ओके। एंड इसके बाद आपको कर देना है एक बार बैक, बैक करने के बाद फिर से ऊपर 3 डॉट पे क्लिक करना है एंड फिर से क्रिएट एंड फिर से न्यू फोल्डर और यहाँ पे आपको लिख देना है TextDB, spelling में बिल्कुल मिस्टेक मत करना, ओके। सो गाइस इतना करने के बाद आपको फिर से बैक कर देना है एंड यहाँ पे आपको फोल्डर दिख रहे होंगे डाटा एंड TextDB का। तो इस TextDB पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करके इसे सिंपली कर दीजिए आप पेस्ट। तो दोस्तों यहाँ पे आपका एक स्टेप हो गया है पूरा। और गाइस एक बात का जरूर ध्यान रखना है, इस मोड को इंस्टॉल करने से पहले आप अपने गेम का डाटा को सेव कर लेना, ताकि अगर कुछ गड़बड़ होती है तो आपकी कम से कम गेम तो वहाँ से वापस आ जाए जहाँ तक आपने इस गेम को कंप्लीट करा है। अगर आपको डाटा सेव करना नहीं आता है तो मैंने जो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया वहाँ पे देख लेना, आपको हर एक वीडियो में ये प्रोसेस देखने को मिल जाएगा, okay. So guys second step में आपको मेरे डिस्क्रिप्शन से all enterable building mod part 4 वाली एक Zip डाउनलोड कर लेनी है। एंड इसे डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको इसे एक्सट्रैक्ट करना होगा। जैसे ही आप इसे एक्सट्रैक्ट करोगे तो आपसे पासवर्ड पूछेगा, तो आप सिंपली लिख दीजिए वंदे मातरम। दोस्तों इस पासवर्ड को आराम से देख लीजिए, ओके। इसके बाद सिंपली आप ओके पे क्लिक कर दीजिए एंड ये एक्सट्रैक्ट हो जाएगा तुरंत। एंड इसके बाद आप इस फाइल को डिलीट कर सकते हो, ओके, नीचे वाली फाइल को। गाइस इसके बाद आप enterable बिल्डिंग वर्जन 2 पे क्लिक कीजिए, फिर डाटा पे क्लिक कीजिए, इसको लॉन्ग प्रेस करके कॉपी कर लीजिए। एंड इसे कॉपी करने के बाद सिंपली आप अपने डिवाइस मेमोरी में जाइए, एंड्रॉयड डाटा में जाने के बाद आपको com.rockstar पर जाना है एंड यहाँ पर आपको फाइल्स पे क्लिक करना है एंड यहीं पर ही आपको क्लिक करके इसे कर देना है पेस्ट, ओके। अगर रिप्लेस करने को बोले तो आप मार्क करके रिप्लेस ऑल कर देना, ओके। सो गाइस इसके बाद दोबारा से आप अपने फोल्डर पर आ जाइए एंड इस बार आप रीडमी पर क्लिक करके इसे एक बार रीड कर लेना। इसमें दोस्तों जगह लिखें जहाँ पे आप एंटर कर पाओगे, बट प्रॉपर हर एक जगह वर्क नहीं करती है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि आप मेरी सारी वीडियो शुरुआत से देखें, then इसके बाद इसे इंस्टॉल करें, ओके। सो गाइस तीसरे स्टेप पर सिंपली आप अपने gta IMG tool को ओपन कीजिए, ओपन IMG पे क्लिक कीजिए। इसके बाद सिंपली आप अपने Android data and com.rockstar वाले फोल्डर पे जल्दी से आ जाइए। इसके बाद सिंपली आपको फाइल्स पे करना है क्लिक, फिर इसके बाद आपको करना है TextDB पे क्लिक एंड इसके बाद आपको इस ऊपर वाले GTA 3 पर क्लिक कर देना है, ओके। सिलेक्ट पे क्लिक करके 3 डॉट पे क्लिक कीजिए एंड इसके बाद आपको यहाँ पे ऐड फाइल्स विद रिप्लेस पे क्लिक करना है। इसके बाद आप बैक बैक करिए ऐसे एंड आप आ जाइए अपने उस फोल्डर में जहाँ पे आपने अपनी फाइल को एक्सट्रैक्ट करके रखा होगा।
तो कुछ ऐसा आपको इंटरफेस दिखेगा, ठीक है। तो इस इंपोर्ट टू GTA 3 पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको ऑल पे क्लिक करके सिलेक्ट वाले फिर बटन पे आपको सिंपली से क्लिक कर देना है। ओके, जब आप सिलेक्ट करोगे तो कुछ ऐसी प्रोसेसिंग होगी एंड इसके बाद आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट करना है, फिर आपको 3 डॉट पे क्लिक करके रीबिल्ड कर देना है। ओके, रीबिल्ड करने के बाद ये थोड़ी सी टाइम लेगा बस। इसके बाद दोबारा से होम पर आके दोबारा से इस एप्लीकेशन को ओपन करें, फिर ओपन IMG पे क्लिक करें एंड फिर से आपको अपना एंड्रॉयड डाटा com.rockstar पर आके फिर आपको फाइल्स पे क्लिक करना है, फिर से टैक्स DB and इस बार आपको नीचे वाले फोल्डर यानी GTA INT को सिलेक्ट करना है, फिर से 3 डॉट पे क्लिक, ऐड विद रिप्लेस, फिर से आपको अपना वो फोल्डर ढूंढ लेना जहाँ पे आपने फाइल रखी हो। सो गाइस अब आपको दोबारा से इस enterable building पे क्लिक करना है। इस बार आपको इंपोर्ट टू GTA INT पे क्लिक करने के बाद इसको सारी फाइलों को फिर से सिलेक्ट ऑल पे क्लिक करके आपको सबको सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। फिर से इसके बाद आपको सिलेक्ट वाले बटन पे क्लिक करना है, फिर 3 डॉट पे जाएं, फिर आपको रिबिल्ड पे कर देना है। एंड इसके बाद दोस्तों आपको सिंपली अपनी गेम को अब करना है open and enjoy. So guys अब मैंने अपनी गेम को कर लिया है ओपन और जो मेरे पास है सिल्यू यानी क्लियू जो भी इसे पढ़ते हो, प्रोनाउंस जो भी करते हो, ये जो APK है दोस्तों मेरे पास 2.0 वर्जन वाला है। इसमें कुछ भी स्क्रीन फ्लिकरिंग नहीं है, सभी की सभी आप चीट इंस्टॉल कर सकते हो। और दोस्तों काफ़ी कमाल का ये APK है, ठीक है। इसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो बिफोर स्टार्ट आप इस ग्राफ डिस्प्ले सेटिंग पर आके इसको रिस्टोर पे कर दें। ओके, रिस्टोर पे कर दें अगर आपके पास मीडियम डिवाइस है, जैसे मेरे पास Redmi Note 8 है तो इसमें ज़्यादा ग्राफिक हाई करके मैं इस वाले APK को रन नहीं कर पाता। ओके, तो आप देख सकते हैं इसमें फ्लिकरिंग बिल्कुल भी नहीं होगी। वैसे दोस्तों मैंने गेम प्ले तो शुरुआत में दिखा दिया है, आप शुरुआत से जाके देख लीजिए, ठीक है। फिर से इस वीडियो को दोस्तों पहली बार जब आप इस गेम को स्टार्ट करोगे हो सकता है ये स्टार्ट ना हो, आप दोबारा से कोशिश करना, ये अपना आप स्टार्ट हो जाएगी। आप इसे चाहे रिज्यूम करके भी स्टार्ट कर सकते हो, चाहे तो लोड करके भी स्टार्ट कर सकते हो। ओके, और गाइस जब आप गैराज के अंदर एंटर करोगे तो आप अपना एक गन पिक कर लेना एंड उसका जो एम होता है फ्री एम पे सेट करके आप एंटर करना, ठीक है। तभी आप उसे मतलब गैराज के अंदर देख पाओगे। आप गेम के शुरुआत में गेम प्ले मेरा देख सकते हैं, ठीक है, वीडियो के स्टार्ट में। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। कुछ भी सवाल या कुछ भी आपको डाउट हो या कुछ भी क्वेरीज हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।